मेरे Tiprasa warriors, YTF warriors, Bwrwi Bodol, TWF warriors, TISF warriors, अब असली परीक्षा होगा, अब इम्तिहान होगा, क्योंकि जो लोग 2 साल से बोलते रहे थे Greater Tipraland, Tiprasa dopha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, अब हमको देखना है कि election अब सिर्फ एक महीना से थोड़ा ज़्यादा दूर है। अब हमको मालूम पड़ेगा कि कौन dopha के साथ है या कौन अपने टिकट के लिए फाइट कर रहा है। बहुत लोग जिनको टिकट नहीं मिलेगा, वो लोग Greater Tipraland का बात बोलना छोड़ देंगे, वो लोग dopha के बारे बात बोलना छोड़ देंगे और वो लोग एक पार्टी से दूसरे पार्टी में जाने की कोशिश करेंगे। मुझे कुछ चिंता नहीं है। मैं जानता हूँ कि पब्लिक, तिपरासा, जो आम जनता है, वो मेरे साथ है और जब तक हमारा तिपरासा मेरे साथ है, मुझे ऐसे लोग, ऐसे नेता का कुछ चिंता नहीं है। आप रेडी हो जाओ, ये फाइट हमारा लास्ट फाइट है। हम लोग जीतेंगे या मरेंगे, लेकिन इस बार अपना पोजीशन क्लियर करेंगे। इस बार ये फाइट हमारा 13 लाख तिपरासा को जस्टिस देने का है। ये फाइट आखिरी तक जाएगा, जहाँ में हमें अपना राइट्स को बचाना है, अपना कॉन्स्टिट्यूशनल अधिकार को वापस लेना है। बहुत दिन तक हम लोगों को बहुत दिन से दबाया गया है, अब हमारा चांस है। फिर से लीडर्स लोग इधर उधर जाने की कोशिश करेंगे, लेकिन आप उन लीडर को पूछना, 2 साल तक आपने Greater Tipraland क्यों बोला? 2 साल तक आपने Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa dopha ayuk lokthung क्यों बोला? और आज क्योंकि टिकट नहीं मिल रहा है आपको, या आपको लगता है कि कहीं और में ज़्यादा पैसा है, तो आप dopha को छोड़कर कोई और पार्टी में जा रहे हो। ये सवाल आप उनसे पूछना। तिपरासा इतना बेवकूफ़ नहीं है, तिपरासा सब जानता है कि कौन अपने ज़मीन के लिए, अपने राइट्स के लिए फाइट कर रहा है और कौन अपने स्वार्थ के लिए फाइट कर रहा है। Belaino hambai. Bubagra wishes you all the best.